नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपना कार्य कर रहे हैं, आगे के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं, मूल रूप से तैयारी कर रहे हैं और आगे जीवन में क्या सफलता मिलेगी, क्या दिक्कतें मिलेगी, इस महत्वपूर्ण विषय पर जानना है। करियर में कौन सी नौकरी अच्छी रहेगी, कैट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, होने के कितने चांसेस हैं। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया एवं समझ लिया है। अब बताने का कोशिश करूंगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर महत्वपूर्ण तरीके से बात करते हुए बताएंगे एवं समझाएंगे। अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूं तो डेफिनेटली हाथ पर पॉजिटिविटी और ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है। ऐसी पॉजिटिविटी किसी व्यक्ति के हाथ पर हो तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में सफलता व तरक्की को जरूर प्राप्त करते हैं, प्रगति जरूर होती है, इस बात में कोई संदेह नहीं। अगर आपके किसी व्यक्ति के हाथ पर इस प्रकार की पॉजिटिविटी होगी तो आप अपने जीवन में भी सफलता को प्राप्त करेंगे, तरक्की को प्राप्त करेंगे, इस बात की गारंटी है। तो दो भाग्य रेखा हाथ पर है, अचानक सफलता के लिए अचानक धन देने वाली रेखा, अचानक सफलता देने वाली रेखा भाग्य रेखा को हम कहते हैं। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर दो भाग्य रेखा है तो जातक के जीवन में अचानक भाग्योदय, तरक्की, सफलता दोनों तीनों मिलने के चांसेस बढ़ते हैं। तो सबसे पहले तो ये देखिए भाग्य रेखा बड़ी जबरदस्त है, यहां पर से देखिए बेहतरीन भाग्य रेखा, और आगे भी ये भाग्य रेखा चल रही है, मतलब दो भाग्य रेखा का साथ है। क्यों परेशान है, महज 25 वर्ष की ही आपकी आयु है। आगे जीवन में बड़ी सफलता, बड़ी तरक्की, बड़ी धन आगमन लिखती है आपकी हथेली। इसके बाद अगर आपको मैं देखो दिखाऊं तो यहां पर से भी एक बढ़िया सा स्क्वायर बना है। आगे भी ये देख लीजिए सूर्य रेखा कितनी जबरदस्त है, मतलब सूर्य रेखा में भी कोई कमी नहीं है। यहां से भी एक त्रिभुज है जो कि बिल्कुल सामान्य नहीं माने जाएंगे, बेहतरीन त्रिभुज है, बेहतरीन त्रिभुज। अगर मैं आगे देख लूं तो यहां से भी दिख रही है एक जबरदस्त भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक। तो भाग्य रेखा में भी कोई कमी ही नहीं है, भाग्य रेखा में कोई प्रॉब्लम्स नहीं है। ये वाली एक जबरदस्त बुध रेखा, यहां पर से धन त्रिभुज। ये जो प्रॉपर चिन्ह है ना, ये जो इनके हथेली पर अवस्थित है, ये अचानक धन देने वाला चिन्ह है, ये अचानक तरक्की देने वाला चिन्ह है, ये अचानक प्रगति देने वाला चिन्ह है। इस केस में जातक के जीवन में अचानक तरक्की व प्रगति व सफलता देखने को जरूर मिलती है, इस बात में कोई संदेह नहीं है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो ये प्रॉपर लाइफ लाइन है, क्या बात है। यहाँ से भी एक मंगल रेखा। अब जीवन रेखा की बनावट इस प्रकार है ना, थोड़ा कंफ्यूजन रहता है मन में। यहाँ पर देखिए एक लाइफ लाइन कंप्लीट दिख रही है ये, और यहां पर से एक मंगल रेखा, मतलब ये पॉजिटिव ही है, ये पॉजिटिव ही माना जाएगा। लेकिन जब जीवन रेखा इस प्रकार से टूटी हो तो जातक को अपने कुंडली से चीज़ों को वेरीफाई जरूर करा लेना चाहिए, क्योंकि अगर कोई नेगेटिविटी हुई तो उसका रेमेडी कर दिया जा सकता है, उसका रेमेडी किया जा सकता है, उसके रेमेडी के बाद चीज़ें सार्थक हो सकती हैं जीवन पर।
तो ज़रूरी है कि अगर इस प्रकार तो थोड़ी टूटी दिखे तो रेमेडी हो जाए। वैसे चांसेस 80 परसेंट के राउंड है कि ये बहुत नेगेटिव रेखा नहीं होगी, चूँकि मंगल रेखा साइड से गई हुई है तो वो कहीं ना कहीं बचाव कराती है और कहीं ना कहीं बहुत ज़बरदस्त बचाव कराती है। अगर और पॉजिटिविटी में देखूँ तो लगभग लगभग सारे प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में है, तो ये भी एक प्रकार की राज्य कारक स्थिति है। इस केस में भी जातक का जीवन कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है, अच्छे तरीके से जीवन को बिताते हैं, इस बात में भी कोई संदेह नहीं है। चलिए ये तो हो गई पॉजिटिव बात खत्म। अब हम बात करेंगे नेगेटिव वे में। तो एक तो जीवन रेखा को लेकर थोड़े से मन में आशंकाएँ, थोड़ी सी दुविधाएँ बनी हुई थी कि जीवन रेखा की बनावट जिस प्रकार है थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है, थोड़ी परेशानीजनक, थोड़ी समस्याजनक हो सकती है। तो खैर कुछ नहीं, इसका रेमेडी भी बहुत ही आराम से किया जा सकता है, इस बात में कोई संदेह नहीं है। इसके रेमेडी को लेकर कोई विशेष तनाव भी नहीं है, कोई खास टेंशन भी नहीं है। अगर मैं आगे देख लूँ, आगे क्या चीज़ें दिख रही हैं, आगे क्या चीज़ें बताई जा रही हैं, तो नेगेटिविटी में एक देखो माइंड रेखा और जीवन रेखा काफ़ी अलग है। तो हाईली इंडिपेंडेंट, ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं, इंडिपेंडेंटली कार्य करते हैं, इंडिपेंडेंट रूप से कार्य करते हैं, सुनना पसंद नहीं है। तो जब आपका बहुत वक्र और बहुत खराब समय चलेगा तब भी आप नहीं सुनेंगे तो एक दिक्कत वाली बात जरूर है, एक परेशानी वाली बात जरूर है। अब अगर मैं आगे देख लूँ तो आगे क्या चीज़ है, तो ये हो गई आपकी माइंड लाइन, ये हो गई जीवन रेखा। हाईली इंडिपेंडेंट, कुछ ट्रायंगल्स हैं जो नेगेटिविटी को दूर कर रही है। यहाँ से एक प्रोग्रेस लाइन है, ये लगभग आपके 16-17 में कोई तरक्की मिली होगी, आगे भी जीवन रेखा बढ़िया। एक और प्रोग्रेस लाइन थी लगभग 21 वर्ष में, आगे भी जीवन रेखा बहुत बढ़िया है। एक प्रगति की रेखा थी, यहाँ पर देख लीजिए आप, ये 24 वर्ष में, आगे भी जीवन रेखा बहुत ज़बरदस्त है, तो लाइफ लाइन में कोई प्रॉब्लम्स ही नहीं है। आगे भी देखा जाए तो यहाँ भी एक मंगल रेखा है, तो यहाँ पर से थोड़ा सा बचाव 50 वर्ष के बाद एक थोड़ा परिवर्तन, थोड़ा नेगेटिव परिवर्तन के तरफ ही इशारा करा रही थी। कोई झोला छाप एस्ट्रोलॉजर आपको नेगेटिव परिवर्तन बोलता, लेकिन हमारे समझ से ये बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं है। फिर भी कुछ जीवन रेखा अगर टूटी हो, उसको कहीं ना कहीं ओवरलैप की हो, तो एक बार कुंडली का वेरिफिकेशन होना बहुत जरूरी है। इसका मूल कारण ये है कि मान लिया जाए कि आपका जो मेन इंजन है वो अगर किसी प्रकार फेल हो जाता है तो इमरजेंसी इंजन पर कितना देर हम कहीं ना कहीं रिलाई करेंगे, या फिर कितने देर हम इमरजेंसी इंजन को लेकर चलते रहेंगे। अगर इमरजेंसी इंजन का दुरुस्त ठीक से नहीं किया गया, उसको ठीक तरीके से उसका फीडबैक नहीं लिया गया, उसको ठीक तरीके से उस पर हावी नहीं हुआ गया अच्छे मैकेनिक तरीके से, तो फिर वो इमरजेंसी इंजन भी फेल हो सकता है। तो वही कहने का कंसर्न था कि अगर किसी प्रकार से जीवन रेखा की बनावट इस प्रकार हो, टूटी हो, उसके उपरांत कोई और एक जीवन रेखा बन के आगे चली हो, तो उसके वेरीफाई कर लेना चाहिए। और उस समय पार्टिकुलर समय में, जिस समय इसकी बनावट में परिवर्तन हो, जिस समय ये इंजन ऑफ होने वाला हो, जिस समय इस जीवन रेखा का आयु खत्म होने वाला हो, उस पार्टिकुलर समय में उस एज को देखते हुए उसके लिए जो सार्थक उपाय बन पड़ेगा उसके लिए उपाय बेशक करना चाहिए। कहने का तात्पर्य और संदर्भ बस इतना सा ही था। तो चलिए ये तो हो गई बात। अब आगे अगर मैं देख लूँ तो आगे भी इमरजेंसी इंजन और इमरजेंसी जीवन रेखा तो कार्य कर ही जाएगी। इसको इमरजेंसी जीवन रेखा इसलिए हम नहीं कहेंगे क्योंकि इस पार्टिकुलर एज के बाद 48-50 के बाद ये आपकी मेन इंजन, मेन जीवन रेखा हो जाएगी।
चलिए, ये तो हो गई बात, महत्वपूर्ण बात, समझने वाली बात थी और समझाने और समझने की स्थिति आपकी होनी चाहिए, परिस्थिति आपकी होनी चाहिए, ना कि हमारी। हमको बस यही कंसर्न रहता है कि हम चीज़ों को ठीक तरीके से समझा दें ताकि आपको कोई भी डाउट्स मन में ना रहे। चलिए, ये तो हो गई बात। अब आगे अगर हम देख लें तो यहाँ पर ये देखिए कुछ लग्जूरियस लाइफ के योग बने, वो तो प्रॉपरली रहेगा। इसके उपरांत अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर से ये शुक्र पर खड़ी रेखा है, ये मनी मैनेजमेंट की रेखा है, बड़ी शानदार रेखा है और ज़बरदस्त शुक्र है तो ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में बड़ी सफलता को प्राप्त करते हैं, बड़ा लग्जूरियस लाइफ बिताते हैं, इस बात में कोई संदेह नहीं है। मंगल रेखा बड़ी शानदार है, इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो जातक अपने जीवन में बहुत एनर्जी के साथ करते हुए, आकार करते हुए जीवन पर बहुत आगे बढ़ते हैं। शुक्र मंगल प्रबल है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। गजब का थंब है, स्ट्रॉन्ग इच्छा शक्ति। दो लाइन्स अपने जीवन पर जो भी हैं अपने दम पर रहते हैं, नो डाउट। यहाँ पर कुछ लाइन डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी हैं। जीवन पर सफलता व तरक्की को प्राप्त करने के लिए आगे रहते हैं, परस्पर जीवन पर सफलता को प्राप्त करते ही हैं, बड़े महत्वाकांक्षी, बड़े डिजायर्स से काम करते हैं। और बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार है, समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे समझदार हैं। फिंगर पर खड़ी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। यहाँ पर से ये फिंगर के बीच में गैप है तो ये इंडिकेट कर रहा है थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति को, तो खर्च पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। बृहस्पति बढ़िया है तो वैल्यू मान सम्मान को प्राप्त करते हैं ऐसे व्यक्ति। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के बहुत तेज है, हृदय रेखा काफ़ी शानदार है, स्ट्रांग हृदय के मालिक है, विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करते हैं, बैलेंस अच्छा, दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त है, यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय में भाग्य रेखा है तो भाग्य का पूरा साथ और पूरा विकास। आगे भी एक ज़बरदस्त एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा, तो सूर्य रेखा जातक को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा वैल्यू मान सम्मान प्राप्त कराती है और आपको भी मिलेगा, सफलता मिलेगा। करियर ओरिएंटेड चीज़ों की बात कर लो तो बहुत जल्दी आपका करियर हाइक पे आने वाला है। मैं अट्ठाईस उनतीस वर्ष की आयु में आप सफलता को प्राप्त कर लेंगे, नो डाउट। यहाँ पर आपका देखिए स्क्वायर साइन गजब, छत्तीस के बाद ही दो दो स्क्वायर है, क्या बात है। यहाँ भी एक ट्रायंगल है, ज़बरदस्त ट्रायंगल। बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सन मरकरी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। दोनों मंगल बढ़िया है, हाईली एनर्जेटिक एनर्जी, पराक्रम, समर्पण, नो डाउट। गजब का ये भाग्य रेखा, ये वाले भी भाग्य रेखा बहुत शानदार, दोनों गजब है। यहाँ से भी एक त्रिभुज कारनुमा आकृति धन त्रिभुज बना है, बेहतरीन धन त्रिभुज। यहाँ भी देखिए तो जबरदस्त जबरदस्त बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, चंद्रमा अच्छा है तो पैसे की फ्लो बनी रहेगी, धन की दिक्कत नहीं होती जीवन पर, जब भी धन की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं जीवन पर आ ही जाता है। तो ये तो था इन कैथली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर व्यक्तिगत रूप से मैं हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।